What's in my dinner today? Hello friends, मैं हूँ डॉक्टर उमाश्री। मेरे चैनल उमाश्री में आपका स्वागत है। आज मैं क्या खा रही हूँ, आज मैं बता रही हूँ। वैसे तो दिन में मैंने कढ़ी खाई थी और कढ़ी बहुत टेस्टी बनी थी फ्रेंड्स। और कढ़ी मैंने अभी फ्रिज में रख दी है कढ़ाई में खाली करके, और मैं प्याज का बघार लगा के कल खाऊंगी उसको। और ये जो ये जो रोटी है ना, ये मैं बिना घी की लेती हूँ। मेरी हमेशा से आदत है घी कम खाने की, तो इसलिए मैंने रूखी रोटी ली है। और इसमें बेजड़ का आटा है, गेहूं का आटा है और मिस्सी रोटी का आटा है, तो फाइबर से युक्त है। और ये है, ये आपको समझ में नहीं आ रही होगी, ये क्या मैंने ऑनलाइन सब्जी मंगाई थी। मैंने कहा था ना ऑर्डर दे दिया है मैंने और सब्जी आने वाली है। तो सब्जी आ तो गई है, लेकिन बैंगन ये मैंने बनाया था और थोड़ा क्वांटिटी में ज़्यादा था, मैंने कटोरी से इसमें खाली कर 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 लिया, क्योंकि कटोरी बड़ी थी और सब्जी कम थी उसमें, फ्रैंकली स्पीकिंग। फिर मुझे याद आया कि अरे वीडियो तो बनाई नहीं, तो Dinner में मैं क्या खा रही हूँ इसके लिए मैंने मैंने वीडियो बनाई। और इसमें मैंने डाला है बैंगन। बैंगन के छिलका मैंने छील लिया क्योंकि बहुत ज़्यादा बीज थे उसमें, पका हुआ था बैंगन। तो बैंगन की मैंने छिलका छील लिया और उसमें से आधा ही बैंगन समझ लो मैंने लिया है। तीन बैंगन आए थे तो दो तो पड़े हैं और एक मैंने छील लिया क्योंकि इतनी सब्जी चाहिए थी, क्योंकि बैंग बैंगन मेरे घर में कोई खाता नहीं है मेरे अलावा। तो ये बैंगन है और इसमें मैंने डाला है हींग, जीरा, लहसुन, घिसा हुआ टमाटर और प्याज मैंने नहीं डाला। ऐसे ही सब्जी बहुत अच्छी बनी है बहुत, और हरी मिर्ची डाली है और अदरक डाला है। इतना अच्छा टेस्ट है फ्रेंड्स, क्या बताऊँ आपको। तो Dinner में मेरे यही है और आप खा लीजिए फ्रेंड्स। वैसे तो खीरा भी आया है और एक, एक एप्पल मैं खा चुकी हूँ आधे घंटे पहले। तो एप्पल तो क्या दिखाती मैं आपको खाते हुए। एप्पल का छिलका छीलना ज़रूरी होता है क्योंकि छिलके में तो मतलब फाइबर वगैरह पोषक तत्व होते हैं छिलके में, लेकिन छिलके क्या कितने कितना केमिकल है उसको ध्यान में रखते हुए मैंने छिलका छिलके ही एप्पल खाया।
तो खीरा भी काट सकती थी, प्याज है, टमाटर है, सब काट सकती थी मैं, लेकिन मेरा अभी कुछ मन नहीं है खाने का। मेरे को ऐसे बैंगन की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पसंद है और बैंगन का भुर्ता भी बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं इसको ही इंजॉय करना चाहती थी, इसलिए मैंने कोई भी चीज़ नहीं ली और ये रोटी और बैंगन की सब्ज़ी ही ली है। तो I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much.